बर्तन दोने का साबुन एक बहुत ही उपयोगी वस्तू है क्योंकि भोजन बनाने के लिए आपको साफ बर्तनों की जरुरत हमेशा पढ़ती है और बर्तनों को साफ करने के लिए डिश्वाश बार या टब का इस्तिमाल करना एक सरल और साफ तरीका है आज हम आपके लिए लाएं हैं डिश्वाश बार या टब या बर्तन दोने का साबुन बनाने के विवसाई की पूरी जानकारी नमस्कर, में नम दिनेश है, मैं नोगो केम से हूँ और आज हम लोग यहां पर डिसकुशन करेंगे और आपको दिखाएंगे इस वीडियो के अंदर कि डिटिजन के को डिशवस्बार कैसे बनती है, डिशवस्बार, डिशवस्टब जो की बरतनों में यूज में आती है, तो इसके लिए हम आपको मशीनरी और इसके रिक्वाइड केमिकल्स, पॉमलेशन और बनाने के तरीकी के बारे में थारी चीज़ें आपको बताएंगे, तो आईए देखते हैं इस वाश्बार बनाने का पूरा प्रॉसेस, बरतन्द होने के साबन बनाने के लिए, सबसे पहले सभी raw materials, dolomite, soda ash, sodium silicate, को एक एक करके विदियन अफसार, sigma mixture में डालते हैं, जहां ये mixture अच्छी तरह से homogenize हो जाएगा, इस mixing के प्रॉसेस में लगबग 40-45 मिनट लगेंगे, raw materials का रिशियो आपके finished product की quality पे depend करेगा, तो जो marble powder आपका होता है, उसके अंदे calcium और magnesium दोनों च के अंदे 90% calcium percentage होना चाहिए, ये थोड़ा सा ज्यादा white होता है, compared to आपका china clay, इसके अंदे whiteness बेटर होती है, और इसके अंदे calcium percentage होती है, इसका रोल क्या होता है के अंदर, जब silicate के साथ रियक करता है, तो एक binding देता है, एक stinting देता है, मजभूती देता है, इसलिसके कैल से यूज़ करते हैं, अब इसमें slurry add करेंगे, इसके बाद इसमें 5-6 लीटर पानी पड़ेगा, पानी की मौत्रा उस्थान के मौश्चर और समय पे डिपेंट करेगा, अब इस mixture में foam booster मिलाएंगे, जो आपके product में जाग को बढ़ाएगा, इसके बाद इस mixture में desired color टालते हैं, color code डाल कर 20 मिनट के लिए mixer का valve बंद कर देंगे, 20 मिनट के बाद इस mixture में sodium silicate डाल कर 5 मिनट के लिए फिर से छोड़ देंगे, इसके बाद इसमें polymer और liquid fragrance अड़ करेंगे, Polymer का जो रूहल होता है basically, ये बाइंडिंग में आपको हिल्व करता है, पोड़क के अंदर बाइंडिंग देता है, दूसरा आपका क्या है कि anti-reporting और anti-skilling देता है, आपने देखा हो का जैसे कई बाद आप जब बरतन बाहर से बरतन को दोते हैं, और बरतन को दोने के बाद भी आप जब उंगली से हाथ फिर आते तो कुछ मिठ्टी सी आती है, तो basically क्या है कि दिश्वर्ष बार या डिटिजन केक के अंदर जो मेंडर्स यूज होते हैं, ये सारे वाटर इंसॉलेबल होते हैं, ये वाटर इंसॉलेबल होते हैं तो ये आपके बरतनों के ऊपर चिपकते हैं, इसलिए इसके अंदर पॉल्मर जालते हैं ताकि आपके बरतन के ऊपर कोई भी मिठ्टी चिपकेगे नहीं, और पूरा का पूरा जब हम क्लीन करेंगे, जब बरतन को रिंस करेंगे तो पूरा का पूरा बहार निकल जाएगा, इसके अलावा क्या है, पॉल्मर जो आपका है आपके ठीकिया को बांदिंग भी देगा और इसकी मिल्टिंग को भी कंट्रोल करेगा, यह है फ्रेग्नेंस, क्योंकि बरतन जब हम दोते हैं तो बरतन धोने के बाद हम सभी चाहते हैं कि उसके अंदर एक अच्छी खुश्बू आए और पुड़क के अंदर भी खुश्बू आए, तो यह फ्रेग्नेंस है परिश्वूम है, डिश्वस के अंदर मैक्सिम लेमन यूज करते हैं इसके अंदर मैं लेमन की परिश्वूम डाली गया, और काफी अच्छी खुश्बू आ रही है इसकी, अब इसको 2-3 मिनट हम चलने देंगे और चलने के बाद हम इसको ओपिन करके बहार निकाल लेंगे, जब यह मिक्स्चर पूरी तरह से आपस में मिल जा अब इस गोल की अम कटिंग कर लेंगे इसकी ऊपर आप देखने जैसे स्टांप अपनी लगा सकते हैं कि कैसी आपके स्टांप लगेगे आप अपनी जरूरत के अनुसार एक्स्टूडड़ की डाई को चेंज करके राउंड या फिर बार शेप में प्रोड़क को कट कर लेंगे इस तैयार हुए प्रोड़क्ट पर आप अपने ब्रैंड का नाम छापने के लिए स्टैंपिंग करेंगे और फिर डिजाइड पैकिंग के अकॉर्डिंग तब या फिर प्रिंटेट शीट्स में पैक कर सकते हैं आपका प्रोड़क्ट यानि बर्तंद होने का साबुन बनकर तैयार है बर्तंद होने के साबुन बनाने के लिए आपको इन मशीनों की जरुवत पढ़ेगी सिग्मा मिक्स्चर जिसकी कीमत लगवग 2,60,000 रुपए तक बढ़ेगी प्लॉडर या एक्स्टूडर मशीन जिसकी कीमत आपको लगवग 1,60,000 रुपए तक पढ़ेगी कटिंग मशीन, कटिंग मशीन की कीमत लगवग 12,000 रुपए तक पढ़ सकती है दाइस, हर एक डाई की कीमत 5,000 रुपए तक पढ़ती है स्टैम, जिस पे आपके ब्राइंट का नाम होगा Manual Packing Machine Finished product को pack करने के लिए आप Raw Materials बरतनद होने के साबुन बनाने के लिए आपको इन Raw Materials की ज़रुद पढ़ेगी China Clay, Calcite, Dolomite और Marble Powder सोडा एश, सलरी या लापसा, अलफा ओल्फिन सल्फनेट, सोडियम सिलिकेट, पॉलिमर्स और फ्रेग्नेंस एरिया इन सभी मशिन्स के साथ बिजनेस सेट अप करने के लिए बहुत बड़े एरिया की रिक्वार्टमेंट नहीं पड़ती हैं लेकिन regular production के लिए आपको raw materials का stock maintain करना पड़ेगा जिसके लिए आपको लगबग 1000 square fit एरिया की ज़रुद पड़ेगी जिसमें आप finished products को भी आसानी से रख सकते हैं civil work अगर बात करें civil work की तो आप shade या फिर RCC roof में भी work कर सकते हैं मगर ध्यान दें आपको अपने raw materials और finished products दोनों को ही पानी से बचा कर रखना होगा manpower इस तरह के soap plant को चलानी के लिए ज्यादा लोगों की ज़रूरत नहीं पड़ती है सिर्फ दो या तीन व्यक्ति ही इस plant को पूरी तरह से चलानी के लिए काफी हैं इस plant को चलानी के लिए आपको तीन किलो वाट electricity की requirement पड़ेगी investment डिश्वश बाहर के plant को आप लगभग 7 से 8 लाके investment में शुरू कर सकते हैं शुरू कर सकते हैं